वेलकम टू करेंट शिक्षा आई होप आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तयारी भी बहुत अच्छी चल लए होगी आज इस वीडियो में हम नर्वस सिस्टम कंप्लीट करने वाले हैं इससे पहले बाइलोजी की 14 वीडियो आ चुकी हैं और यह बाइलोजी स के लिए आप लोग टेलिग्राम को जोईन कर लें वहाँ पर इसका पीडियाफ आप लोग को मिल जाएगा आई आज की शुरुआत करते हैं सेंट्र नर्वस सिस्टम यानि की तंत्रिका तंत्र यह नियंत्रन और संचालन के काम आता है हमारी बाड़ी को नियंत्रन और संच में सबसे लंबी कोशिका होती है नियूरोन सेंट्र नर्वस सिस्टम की बात करें तो हैं ध्या knowledge के दो नथी है व्यारी यानि कि मस्तिस्क इस्पाइनल कॉर्ड यानि की मिरो रज्जु यहां पर ब्रेयं के बारे में सबसे पहले देख लिएते हैं अ अगर बहाग यहां प होता है cranial कपाल जिसको कहा जाता है और यह हमारे connects को शुरच्च्छा प्रवाईड करता है है यहां पर एक झिल्ली पाई जाती है मेनेंजाइट जिल्ली होती है अगर इसमें सूजन आ यहां पर इस बस्च बास है। करेंद ब्रेंज यहां कर देर होई हैं अगर यानि का। यह यहां पर पस्च यहां पर हिंड ब्रेंज इसको कहते हैं अगर बाग यानि का। ओर्परेन में, seribrahm और hypothalamus आता है, seribrahm 67% seribrahm window होता है और यह सबसे बड़ा भाग होता है, हमारे मस्तिस्क का, seribrahm से हम्यादास्त जो हमारी होती है,को रख पाते हैं, memory लखने के काम यही आता है, इसे की लेफ्ट राइट और राइट से लेफ्ट नियंत्रण सेरी ब्रम का ही होता है हाइपोथेलेमस तापमान प्यार नफरत और फिलिंग को कंट्रोल करता है मद्य भाग यानि मिड ब्रेन से कर्पूरा यहां पर पायदाता है और यह देखने और सुनने में शहायता करता है पस्च भाग यानि की हिंड ब्रेन से दो भाग पायदाते हैं सेरी बेलम और मेडूला अबलंगेटा Cerebellum दूसरा सबसे बड़ा भाग होता है और ये Learning और सरीर का संतुलन बनाने के काम आता है Medulla Oblongator से अनच्छिक क्रियाएं कंट्रोल होती है जैसे कि स्वसन Heartbeat Medulla Oblongator से कंट्रोल किये जाते हैं Next है यहाँ पर Neuron का Shape दिया हुआ है Dendron इसको कहते हैं यहाँ पर जो यह दिया हुआ बीच में Dendron है और इस portion को Exon कहा दाता है अगर यहाँ पर जैसे यहाँ पर figure दिया हुआ अगर यहाँ पर भी ऐसे ही figure यहाँ पर बना होता है और यह इस nervous system से जुड़ता है यहाँ पर Neuron से जुड़ता है तो यह Synapse से जुड़ता है दो Neuron के बीच में Synapse पायदाता है और यह इसी से जुड़ता है यहाँ पर Synapse होता है अगर यहाँ पर दूसरा Neuron जैसे की होता है Next है Spinal Cord Spinal Cord में 31 ओड़ी Neurons पायदाते हैं और यह Reflex Action यानि की तुरंत Action को कंट्रोल करता है Spinal Cord जैसे की गर्म चाए चुबना जैसे की चुब जाता है तो यहाँ पर Reflex Action होता है और यह Spinal Cord के दौरा कंट्रोल किया जाता है EEG Electro Encephalogram मस्तिस्क की जांच जो होती है इसको Electro Encephalogram कहा जाता है I hope आप आप लोगो वीडियो अच्छी लगी होगी आज यहाँ पर Biology के जो Series है यह समाप तो होती है और अगली जो Classes चल नहीं है Quality की उसमें अब कल से आप लोगो एक दो वीडियो डेली देखने को मिलेंगी इसके बाद हम History portion पर आएंगे अगर आप लोग चैनल पर पहली बारा हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले क्योंकि इससे आप लोगो बहुत मदद मिलेगी मिलते हैं एक लिए वीडियो में तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिए धन्यवाद जैहन